इंदौर से कर्नल वर्मा जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार।
नमस्कार सर, कैसे हैं आप?
बहुत अच्छे हैं आपके आशीर्वाद से। आप कैसे हैं?
हम ठीक हैं आपके आशीर्वाद से।
आदाब वसीम साहब,
जय हिंद, आदाब, स्वागत कर्नल वर्मा का।
रस्म जारी रही बस पहले कॉल की।
हम्म
दो सवाल मेरे पूछना थे आपको।
हम्म
एक तो ये जो हाथ पैर में अचानक बावठा आ जाता है तो उसके लिए गोंद सियाह बेहतर रहेगा या कुछ और रहेगा? और दूसरा ये कि ये जिस्म में ऐसा थकान थकान सी महसूस होती है, कमजोरी सी रहती है, इसके लिए क्या कर लेना चाहिए? जो
ठीक है। हाँ देखिए, बायटा हाथ में आना या पैरों में आना, ये निशानी है कि नर्व, हमारी नर्व में यानी नसों में कुछ प्रॉब्लम है, जो जैसे पिंडलियों में एकदम एकदम अकड़न सी हो गई, पैर ऐसा ऐंठ गया, इसी को बायटा कहते हैं। ये हाथों में हो या पैरों में। तो दरअसल ये हमारी जो नसें हैं ये कहीं दबने लगती हैं और कहीं क्या कमर में दबने लगती हैं, जिसकी वजह से हाथ या पैरों में बायटा आता है। और आपने सही फरमाया कर्नल वर्मा साहब कि गोंदसियाह इसका एक अच्छा इलाज है। अगर आधा आधा ग्राम लिया जाए तो ऐसी तकलीफ़ों को, या घुटने के दर्द की तकलीफ़ें, कमर के दर्द की या स्लिप डिस्क की, अगर असली गोंदसियाह मिल जाए तो फिर इनको फिर फ़ायदा मुमकिन है। और
थकान।
थकान देखिए दो तीन वजह से होती है। और हमारी आपकी उम्र वाले लोग जब इस उम्र में हमारे जिस्म में वो सब कुछ उतना तैयार नहीं होता जितना हमें चाहिए, तो हमें थकान सी रहती है कि दिल नहीं चाहता उठने को, चलने को। तो इन सब बातों का ख्याल करते हुए कि अपना बीपी वगैरह भी चेक करें और कोलेस्ट्रॉल भी चेक हो जाए तो अच्छा है। साल में एक दो बार हो जाए खून का टेस्ट। ब्लड प्रेशर तो आप हमेशा कर सकते हैं, रोज़ कर सकते हैं। ये सही अगर हो और अगर कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा आए तो सबसे पहले कोलेस्ट्रॉल का इलाज करें, तो फिर आपकी थकन जाती रहेगी, क्योंकि खून गाढ़ा हो जाता है, कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा हो जाता है और वो सुस्ती से चलता है। और हमारे को तहरीक रहती है, एक्टिव रहते हैं हम खून की एक पर्याप्त तेज़ी से चलने से। जैसे आपने बच्चे देखे होंगे, आप उन्हें सीधा खड़ा नहीं कर सकते, उनका हाथ पैर ऐसे हिलाते ही रहते हैं, तो उनका खून पतला होता है, तो उनको चैन नहीं पड़ता। अब खून अगर पतला है तो ब्लड प्रेशर भी ज़ाहिर नहीं होगा और बहुत सारी बीमारियां नहीं होंगी। अब हम आ जाते हैं कैल्शियम, मल्टीविटामिन्स और आयरन। आयरन की कमी भी हमें थका हुआ सा महसूस कराती है, मल्टीविटामिन्स की भी और कैल्शियम की कमी भी। तो आयरन, मल्टीविटामिन, कैल्शियम और बहुत सारी जिस्म की ज़रूरत की चीज़ें जो एक ही कैप्सूल में मिल जाती हैं, एलोपैथ में भी हैं, तो वो आप एक रोज़ाना खा सकते हैं। और बस ये है कि किसी किसी को ये आयरन का कैप्सूल पेट में तकलीफ़ करता है, कब्ज़ कर देता है और लैट्रिन काली सी कर देता है। फौलाद यानी लोहा यानी आयरन, जैसे हम पालक वगैरह खाते हैं ना, उसकी सब्ज़ी किसी दिन खाते हैं तो उस दिन हमारी जो पॉटी है वो काली सी होती है और आम आदमी समझ नहीं पाता कि आज ये काली पॉटी क्यों हुई है। ऐसे ही मल्टीविटामिन आयरन के कैप्सूल खाने से भी यही हाल होता है। तो जिनको कैप्सूल से परेशानी हो वो इंजेक्शन भी लगवा सकते हैं, तो उससे फिर कब्ज़ वगैरह नहीं होता। तो ये इस्तेमाल करें, सेहतमंद रहें।
जी।